हेलो दोस्तों कैसे हो आप सभी आसा है आप सभी बहुती अच्छे होंगे तो दोस्तों PTT First Allotment List की जो result है वो अब से कुछ ही देर में जारी होने वाला है 11 बजे तक आपका जो result है वो जारी हो सकता है लेकिन दोस्तों आप सभी के लिए जो cut off है उसको मैं आपके लिए बिद होने वाली है तो इसको complete जरूर देखे और दोस्तों को share जरूर कर देना तो चलिए दोस्तों वीडियो को start करते हैं और like जरूर करें कोई भी student like नहीं करता है वीडियो को like जरूर कर दें अभी जाके like कीजिए तो दोस्तों यहाँ पे जो cut off है cut off है उसका दोस्तों जो criteria रहन जिसके 323 नमबर है और यहाँ पर जो रैंक है यहाँ पर 20,000 भी रैंक है और जो पिछली भार यहाँ पर 21,000 भी रैंक थी और नमबर वहाँ पर थे 300 ,300 वहाँ पर 51 नमबर थे जो की 351 पर 21,000 भी रैंक थी बलकि यहाँ पर 323 पर ही मात्र 21,000 भी रैंक है इसका मतलब यह इस पर डेपेंड करता है कि जो पेपर का जो पैटर्न था इस वार वो बहुत ही ज़्यादा टफ था तो आप रैंक को पकड़ के चलिए 21,000 पर फस्ट लिस्ट में कॉलिज मिल गया था obvious बात है कि यहाँ पर कॉलिज मिल जाएगा इसका मतलब यह है कि 320 पकड़ के चले तो यहाँ पर 320 पकड़ कर अगर चलते हैं तो यहाँ पर फस्ट लिस्ट में कॉलिज यहाँ पर देखने को मिल जाएगी तो इसको अब यहाँ पे देखिए जो cutoff है यह तो first list की cutoff पकड़के चलिए 320 इसके अलावा आप क्या देख सकते हैं जो second, third और fourth जो list है उनमें cutoff down रहती है इसका मतलब यह हो गया कि दोस्तो इस वार जो cutoff है science की बहुत लगवग यहाँ पे आपको 290-295 तक देखने को मिल सकती है second list में second list में आपको 290-295 तक यह cutoff देखने को मिल सकती है और वहीं अगर arts की अगर मैं बात करता हूँ तो arts में यह cutoff लगवग यहाँ पे आपको 200 तक आपको देखने को मिल जाएगी और arts की अगर बात करें तो arts में आपको 300 लगवग 320 पर आपको 320 पर home district की यह first choice आपको देखने को मिल जाएगी एक अच्छा college आपको देखने को मिल जाएगा और वहीं 200-240 से 250 तक आपको all राजस्थान में सबी जो list जारी होंगी arts में उनमें आपको college देखने को मिल जाएगा और four year में आपके जो cutoff है वो बहुती जादा कम रहेगी आपने अगर registration कराया है तो आपको एक college जरूर alert होगा आपने अगर all राजस्थान किया है तो तो क्योंकि वहाँ पर registration कम है सीटों के मुकाबले तो यह exact cutoff यहाँ पर रहने वाली है इससे आप idea लगा सकते हैं कि जो first list है उसमें लगवक 320 का आखड़ा अगर पकरत के चलते हैं तो आपको 320 पर यह जब है जब आप all राजस्थान करेंगे 320 अगर आपके number बन रहे हैं all किया है तो definitely आपको college एक college जरूर मिलने वाला है आप लिखकर ले लीजिए और वहीं और मैंने यह बता दिया है 20,000 भी rank तक आपको यहाँ पर first list में 21,000 है तो आप इस वार 22,000 लेके चल सकते हैं और इसी 323 को आप number को कम करके भी चल सकते हैं लगवक 318 भी आप कर सकते हैं तो यह यहाँ पर exact cut off रहने वाली है तो जल्दी से दोस्तों को इस वीडियो को share कर दीजिए और result आपका थोड़ी ही देर में जारी होता है तो मैं आपको live भी बता दूँगा तो चैनल को subscribe कर लेना thank you